दोस्तों किसी की भी मन की बाते जानने के लिए तीन तरीके होते हैं लेकिन इन तीनों तरीकों को समझना अतियावस्चक है यदि आप इन तीनों तरीकों को समझ लेते हैं तो आप किसी की भी मन की बाते बड़ी आसानी से जान सकते हैं समझ सकते हैं तो चलिए इसे एक बहुत दकाहनी की माध्यम से समझते हैं, कि किस तरह से आप दूसरों की मन की बाते को जान सकते हैं, समझ सकते हैं, बहुत समय पहले की बात है, एक छोटा सा गाउं था, उस गाउं में दो भाई रहा कर देती, बड़ा भाई अंधा था, जिस कारण वो हमे करकीव सुझी, एक दिन उसने सोचा, केतों में से जानवर को भागाने के लिए, क्यों न, मैं अपने बड़े भाई की मदद लो, वैसे भी बड़े भाईया अंधे हैं, अगर वह खेत में बैठे रहेंगे, और जानवरों की आहाट आने पर, वह उन्हें जोर से चिल्ला कर भागा देंगे, जिससे हमारी फसले बच सकती हैं, इसलिए मैं अपने खेत में उन्हें बैठा देता हूँ, यह सब सोच विचार करने के बाद, उसने अपने खेत में एक छोटी सी जोपड़ी तयार की, और अपने अंधे भाई को उस खेत में बैठा दिया, और उनसे कहा, भाईया, अगर कोई जानवर की आहट आपको सुनाई दे, तो आप जोर जोर से चिल्लाना, यह सुनकर जानवर वहां से भाग जाएंगे, और हमारी फसले नस्ट होने से बच जाएंगे, बड़ा भाई अपनी छोटे भाई की बात माल लेता है, और वह उस दीन से खेत में ह रहना सुरू कर देता है, जब भी किसी जानवर की आहट उन्हें सुनाई देती, तो वह तुरन जोर जोर से चिल्लाना सुरू कर देता है, जिससे वह जानवर उसके खेतों से भाग जाता, ऐसा करते करते कई दीन बीच चुकेते हैं, तभी एक दिन उसके खेत में एक हिरन हुआ आता है और वहाँ खेत की बांध को तोड़ कर वहाँ से भाग गया लेकिन उसी हीरन का पीछा करते हुए एक राजा भी वहाँ पहुचा तभी राजा की नजर उस अंधे भाई पर पड़ती है राजा उस व्यक्ति से कहता है देखो यहाँ पर मैं एक जानवर का पीछा सकता है कि जो जानवर मेरे खेतों से होकर भागा है वह आपके लायक नहीं है आप अपना समय उसके पीछे यूही व्यस्त कर रहे हैं राजा उस अंधे व्यक्ति की बात सुनकर बड़ा अचरज में पड़ जाता है वह यह सोचने लगा कि आकिरिया तो अंधा है फिर इसे क दूर तो नहीं कह रहे हैं एक तरब तुम यह कहते हो कि तुम अंधे हो और दूसरी तरब तुम यह भी कह रहे हो जो जानवर यहां से भागा है वह मेरे लायक नहीं है इस पर वह अंधा व्यक्ति कहता है, हे राजन, जिसे आप एक हिरन समझ रहे हैं, असल में वह एक हिरन नहीं है, बल्कि एक हिरनी है, और वह भी गर्भवती है, और जहां तक मुझे ग्यान है, मैंने कभी किसी राजा को किसी गर्भवती हिरनी का सिकार करते हुए नहीं सुना और इसी कारण मैं आपसे यह कह रहा हूँ कि वह हिरनी आपके लायक नहीं है आप उसके पीछे अपना समय वेर्थ ना करें यह सुनकर राजा और भी अचरज में पढ़ गया वह सोचने लगा कि आखिर यह अंधा आदमी कैसे जान सकता है कि वह हिरनी है और गर्भवती है राजा कुछ देर सोच विचार करनी के बाद अपने सेनापती से कहता है सेनापती जी मुझे वह जानवर जिंदा चाहिए क्योकि मुझे यह पता करना है क्या वह हिरनी है और क्या वह गर्भवती है क्योंकि यह अंधा आत्मी बहुत विश्वास के साथ कह रहा है और मुझे इस बात की पुष्टी करनी है यदि वह हिरनी हुई और गर्भवती हुई तो वह हमारे सिकार के लायक नहीं है क्योंकि हम तो एक हिरन का पीछा कर रहे थे इसलिए जाओ और पता करो क्या वह हिरनी है सेनापती राजा से आग्या लेकर आगे की ओर बढ़ जलता है और कुछ देर बाद जब वह वापस लोट कर आता है तो वह राजा को कहता है हे राजन इस अंधे आदमी ने जो भी बाते कही है वह बिल्कुल सही है वह हिरनी है और वह गर्भवती भी है यहां सुनकर राजा आस्चर चकिद रह गया उसे समझ नहीं आ रहा था आखिर अंधा आदमी कैसे पता कर सकता है कि वह जानवर हिरनी है और तो और वह गर्भवती है भला एक अंधा आदमी यहां कैसे देख सकता है यहां कैसे जान सकता है आखिर इससे यहां कैसे पता चला ऐसे कई सारे प्रस्न राजा के मन में उमरने लगे अब राजा ने ठान लिया था कि मुझे इस बात की तह तक कहुच नहीं है कि आखिर अंधा आदमी कैसे जानता है कि वह जानवर एक हिरनी है यह सोचकर राजा उस अंधे वैक्ति के पास जाता है और उस अंधे आदमी से कहता है देखो मै यह तो नहीं जानता कि तुम सच मुझ अंधे हो या नहीं लेकिन मैं तुम से एक बात जानने आएँ क्या तुम मेरे प्रस्ण का सही सही जवाब दोगे इस पर अंधा वैक्ति कहता है हे राजन आप जो कुछ उचना चाहते हैं मुझसे पूच सकते हैं मैं आपको बिल्कुल सच सच जवाब दोगा इस पर राजा कहता है देखो एक तो तुम कहते हो कि अंधे हो और दूसरी तरफ तुमने यह बता दिया जिस जानवर का पीछा मैं कर रहा हूँ वह हिरनी है और तो और वह गर्भवती भी है आखिर तुम्हें यहां कैसे पता चला तुम्हारे खेत में और भी तो जानवर आते होंगे और भी तो जानवर यहां से गुजरते होंगे फिर तुमने यहां कैसे अंधाजा लगाया तभी वह अंधा वेक्ती राजा से कहता है हे राजन आप जिस हिरनी का पीछा कर रहे थे वह हिरनी जब मेरे खेत में आई उसकी रबतार उसकी भागनी के हड़ से मुझे यह ऐसास हो कि यह हिरनी है और मेरे खेत की जो बांध है वह बहुत छोटी है उसकी उचाई ज्यादा नहीं है यदी कोई धेरन होता तो उस बांध को बड़ी आसानी से लांग जाता लेकिन वह हिरनी इस बांध को तोड़ कर भागी है यदी वह इस बांध को छलांग लगा कर पार करने का प्रयास करती तो इससे उसके बच्चे को खत्रा होता और इसी बात से मैंने यह पता लगा लिया क कि वह गर्भवती है इस कारण वह ज्यादा उची छलांग ना लगा कर मेरे खेत के बांध को तोड़ते हुए बांग गई इस पर राजा के मन में एक और प्रशन उठा राजा ने का किन्तु तुम्हें कैसे पता चला कि वह एक फिरनी है और भी तो कोई जानवर यहां पर आ स मेरे खेत में आये हैं और उसी के अधार पर मैं जोर जोर से चिलाता हूं ताकि वहां मेरे खेत से भाग जाए और मेरे खेत की फसलों को नश्ट नगर पाए राजा अंधे व्यक्ति का यह जवाब सुनकर पूरी तरह से संतुष्ट हो चुपा था वह मन ही मन यह सोच रहा कि आदमी भले ही अंधा हो लेकिन यह तो बड़ा ध्यानी मालूम बढ़ता है इस आदमी से कुछ न कुछ तो काम निकलवाना ही चाहिए यह विचार लिये हुए राजा वहां से वापस अपने महल की ओर लौड जाता है राजा महल पहुंसते ही अंधे व्यक्ति से कहता है आप तो बड़े ही ध्यानी व्यक्ति हैं आपको किसी भी बात का पता बड़ी असानी से चल जाता है आज मैंने आपको यहां पर इसलिए गुलाया है कि मैं आपसे यह जानना चाहता हूं कि मेरी पत्नी पती व्रता है या नहीं इस पर अंधा व्यक्ति कहता है हे राजन यह कैसा प्रस्ण हूँ इस पर राजा कहता है मैंने आपसे बिल्कुल उचित प्रस्ण किया है मुझे इस प्रस्ण का उत्तर देजी इस पर वह अंधव्यक्ति कहता है हे राजन यह सारी बाते जाने देजी आपकी साधी को कितने साल भी चुके और अब आप यह बात क्यों जानन शाहते हैं. यदि आप मुझे इस प्रसन का उत्तर नहीं देंगे तो मैं आपको मृट्तु दंड दे देंगा। राजा के मुक से यहां बाद सुनकर वह अंधर व्यक्ति कहता है। हे राजन यदि आप इस प्रसन का उत्तर चाहते हैं तो उसके लिए आपको मेरा एक काम करना होगा राजा कहता है बोलो मुझे क्या करना है इस पर व्यक्ति कहता है इसके लिए आपके पत्नी को मेरे कमरे में अकेले छोड़ना होगा अंधे व्यक्ति की यह बात सुनकर राजा तो पहले क्रोधित हो जाता है ल केला छोड़ दिये सिनापति बिल्कुल वैसा ही करता है राजा की पतनी और अंधा व्यक्ति एक कमरे में बंद हो चुका हुआ रहता है तभी वह अंधा आदमी राजा की पतनी से कहता है मुझे आपको छुना है इस बात पर रानी अत्यदी कुरूधित हो जाती है और उस अं अंधा अदमी अपनी जान बचाकर वहां से भाग निगलता है और वह राजा के पास पहुंचता है और वह राजा से कहता है हे राजन आपकी पतनी पत्नी व्रतन नहीं है यह बात सुनकर राजा अत्तरी कुरूधित होता है और राजा अपनी तलवार निकालकर सीधा अपन अब भी के अब भी, सर धर से अलग कर दो। तभी आगे राजा कहता है, मुझे बताइए, क्या आप पती वरता है या नहीं, इस पर राणी कहती है, हे राजन, आप भले ही मुझे जान से मरवा देजे, लेकिन मैं पती वरता नहीं हूँ। राजा या बात सुनकर बहुत खुश हुआ, क्योकि उस अंधह आदमी ने जो भी कहा था, वह बिल्कुल सच था। या बात सुनकर राजा तुरन उस आदमी के पास पहँजता है। और आकर उस अन्धह आदमी से कहता हैं। तुम्हें कैसे पता चला कि मेरी पत्नी पती वरता नहीं है। इस पर वह अन्धह आदमी कहता हैं। हे राजन बड़ी सीधी सी बात हैं मैंने तो आपकी पत्नी से बस इतना ही कहा था कि मुझे आपको छुना है और इस बात पर वह इतना क्रोधित होठी कि उन्होंने गुस्से में आकर मुझे लाद घुसा से मारा और पीठना शुरू कर दे और भला कोई औरात किसी और मर्द क कैसे छू सकती हैं लेकिन उन्होंने न आओ देफा न ताओ बस लाद घुसे मुझे पर बरसाने शुरू कर दे वह भी तो एक छूना ही हुआ और पती व्रता नारी कभी भी किसी पराय मर्द को नहीं छूती जब मैंने उसे छूने के लिए कहा था तो वह उस वक्त मुझे म पती व्रता हो सकती हैं इस पर राजा कहता है तुम तो बड़े ध्यानी मालूम बढ़कर अच्छा ठीक है चलो तुम मेरे एक प्रस्न का और जवाब दो यदि तुमने मुझे इस प्रस्न का सही सही जवाब दे दिया तो मैं तुम्हें यहां से जाने दूंगा आगे राज से आपको क्या लेना देना आप किसी की भी आउलाद हो अखिर आप है तो इस राज्य की राजा इसलिए इस प्रस्न को जाने दीजिए लेकिन राजा कहता है नहीं-नहीं मुझे इस प्रस्न सही सही जवाब चाहिए अन्य supersti मुझे हमेशा परिसान करता रहेगा इसलिए मैं इसका सही सही जवाब जानना चाहता हूँ यदि तुम इसका सही सही जवाब दे देते हो तो तुम यहां से जा सकते हो मैं तुम्हें नहीं रोकूंगा इस पर वह अंधा आदमी कहता है हे राजन इसके लिए तो मुझे आपके मा के पास भी जाने की कोई अवस्चत नहीं मैं आपको अभी अभी यह बता सकता हूँ कि आप किसकी आउलाद है लेकिन उस से पहले मैं चाहता हूँ कि आप मुझे से एक वादा करें कि आप मुझे पर प्रोध नहीं करेंगे राजा ने कहा मैं तुम से वादा करता हूँ मैं तुम पर क्रोध नहीं करूँगा इसके बाद वह अंधा आदमी राजा से कहता है ये राजा आप है तो अपने पिता के ही पुत्र लेकिन आप पर एक कंजू सेप की छाया पड़ी हुए है यह सुन राजा बहुत क्रोधी थो और वह तुरन तलवार निकाल गए अपनी मा के पास जा पहुंचा वहाँ पर पहुंचने के बाद अपनी मा से कहता है मा मुझे सच सच बताई क्या मैं अपनी पिता का ही पुत्र हूं या नहीं यदि आपने मुझे सही सही नहीं बताया तो मैं यहीं पर अपने प्रांट मुझे बताओ सच क्या है इस पर उस राजा की मा कहती है बेटा तु है तो अपने पिता का ही पुत्र लेकिन तुम्हारे उपर एक कंजूर सेट की छाया पड़ी हुई है जब मैं एक बार नहाने के बाद अपना मुह आइने में देख रही थी तभी उस कांच के पीछे मुझ अंधे आदमी के पास पहुंचता है और उस आदमी से कहता है तुम्हें कैसे पता चला कि मुझे पर एक कंजूर सेट की छाया पड़ी हुई है इस पर वहाँ आदमी कहता है हे राजन आपने मुझसे कई सारे सवाल पुछे जिनका जवाब मैंने आपको सही सही दिया है पंजूस हो यह बात सुनकर राजा जोर जोर से हसने लगा और कहता है आप जो भी मांगेंगे मैं आपको अवस्य दूंगा लेकिन तुम मुझे यह बताओ कि तुम्हें कैसे पता चल जाता है कि कौन सी बात सही है और कौन सी बात गलब तुम किसी भी बात का इतना सटीक औ और सही जवाब कैसे दे पाते हूं इस पर वह अंधा आदमी कहता है हे राजन मैं तो वैसे ही अंधा हूं यदि मेरी आखे होती है तो मैं किसी की भी मन की बाते बड़ी सरलता से जान लेता मन की एक भासा होती है और यह भासा मनुष्य के सरीर के वयवार की रूप में किसी के भी मन की बाते जान सकते हैं। लेकिन मैं तो अंधा हूँ, मैं देख नहीं सकते हैं। इसलिए मैं क्रियाओं से देखता हूँ। यदि मुझे कोई बात जाननी हूँ, तो अगले आदमी को कुछ काम देना पड़ता है। जिस पर वहाँ वैक्ति किस प्रकार काम करता ह किस तरीके से इस काम को करता है। उसके अधार पर ही मैं यहाँ पता कर पाता हूँ कि उसके मन में क्या चल रहा है। तभी वह राजा कहता है, तो इसका अर्थ यह हुआ कि मैं भी किसी की मन की बाते जान सकता हूँ। इस पर वह अंधा आदमी कहता है। हे राजन, अवस्य आप भी किसी वेक्ति की मन की बात जान सकते हैं किन्तु उससे पहले आपको अपने उपर काम करना हुआ और वह काम है अपने मन को सांथ करना अपने मन को वर्तमान में लाना जिसके लिए मैं आपको तीन तरीके बताने वारा हूँ तो हम दूसरे की मन की बाते जान सकते हैं, क्योंकि वह आदमी अभी भी अपने मन में वरतमान में ही सोच रहा है, और हमें भी मन को वरतमान में ही लाना होगा, तभी हम उसके मन की बाते जान सकते हैं, यदि हम अतीत में हुई घटनाओं के बारे में सोच रहे हैं, तो वह जो अगला आदमी वर्तमान में सोच रहा है, वर्तमान में अपने मन में बात कर रहा है, वह हम कैसे जान पाएंगे, क्योंकि हम तो अतीर की घटनाओं में डूबे हुए हैं, इसलिए किसी की भी मन की बात जानने के लिए सबसे पहले हमें हमारे मन को एकागर करना हो, उसे वर्तम मिलाना होगा, आगे वह व्यक्ति राजा से कहता है, हे राजन, जो तीन तरीके मैं आपको बताने वाला हूँ, इन तीन तरीकों से बड़ी आसानी से किसी के भी मन की बाते जान सकते हैं, उसके बार वह अंधा आदमी राजा से कहता है, हे राजन, जो सबसे पहला तरीका है वह है आखोंपर ध्यान देना किसी वेक्ति से बात करते वक्त उसकी आखों में देखना उसकी आखोंपर ध्यान देना जो सबसे ज़्यादा जरूरी है क्योंकि आखे बोलती नहीं पर बहुत कुछ कह जाती है यदि हम किसी वेक्ति की आँखों की इसारे को समझना सीख जाए हम यह जान पाएंगे कि वेक्ति के दिमाग में क्या चल रहा है वह क्या सोच रहा है और अभी वह क्या करने वाला है मेरे पास आँखे नहीं है लेकिन मैंने अपने गुरू से यह विद्या सीखी है क्योंकि ब को भी उनकी आँखों पर गौर करना चाहिए जैसे कि उनका आकार कैसा है वह कब कहां और किधर देख रहा है यदि उसकी आखे यहां वहां घूम रही है जब आप से बाते कर रहे हैं तो वहां वह इधर-उधर मोड रहा है कभी उपर तो कभी नीचे या कभी आसपस या फ कि अगले आदमी ने कोई गलती किये। ठीक, उसी प्रकार जब हम किसी चलाक आदमी की आँखों में देखते हैं, तो आपको पता चलेगा कि उसकी आँखों में भासा होती है। एक सिधा और सरलो, आसान तरीका होता है। यदि आपको यह पता लगाना है कि सामने वाला व्यक्ति आपसे जूट कह रहा है या सही, तो फिर आपको उसकी आँखों पर ध्यान देना अत्यन तावस्चक है। यदि आपसे बात करते वक्त वो व्यक्ति अपनी आँखे यहां वहां घुमा रहा है। उपर नीचे इधर उधर दाएबाएं हर जगा देख रहा है। तो इसका अर्थ यह हुआ कि वह उस बात से निकलने का कोई रास्ता ढोन रहा है। या कोई जूट बना रहा है। यदि सामने वाला व्यक्ति आपसे कोई जूट कहने का प्रयास कर रहा है। तो वह आपसे नजर नहीं मिलाएगा। वह यहाँ वहाँ देखेगा, उपर नीचे देखेगा। लेकिन वह आपकी आँखों में आँखे डाल कर कभी नहीं देख पाएगा। क्योंकि उसे डर है कि उसने अगर आपकी आँखों में आखे डाल कर देखी तो उसका जुक पकड़ा जाएगा और लोगों को सच्चाई का पता चाल जाएगा और इसी प्रकार कुछ और भी भासाएं होते हैं जब आप किसी की आँखों में आखे डाल कर देखना सुरू कर द जैसे आख, होट, बहुंस से कुछ अलग-अलग व्यभार करतें। यदि आप किसी व्यक्ति के चेहरे में गौर करेंगे तो आप आसानी से समझ पाएंगे कि वह व्यक्ति निरास है। जब व्यक्ति उदास है या फिर वह बहुत खुश है या फिर उसे कोई बहुत बड़ा वह अपने अंदर क्या महसूस कर रहा है या सारी बाते हम उसके चेहरे के हाँभाव से पता कर सकते हैं। फिर चाहे इनसान जबान से कुछ बोले या ना बोले, लेकिन आप उसके Чेहरे से सब कुछ पता कर सकते हैं। आगे वेक्ति राजा से तीसरा तरीका बताते हुए कह हे राजन इसी प्रकार तीसरी भासा भी है अर्थात तीसरा तरीका भी है और वह हाथों के इसारे और सरीर का वेवहार मन की बास समझने के लिए हमें हाथों के इसारे और सरीर के वेवहार को समझना बहुत जरूरी है कोई वेक्ती जब बात करता है तो आपने देखा होगा वह अपने हाथों को हिलाते रहता है अपने हाथों से इसारा करते रहता है बातों के सांस सांथ अपने सरीर का जो वेवहार है अर्थात बॉडी लेंग्विज उसका पूरा उप्योग करता है जिससे हमें यह पता चल प हाथों का एक दूसरे से मसलना, ऐसी बहुत से क्रियाय होती है, उस पर हमें ध्यान देना अतिय आउस्षित है। मन की बात को समझने के लिए हमें सरीर के वैवार को भी समझना पड़ता है। यदि हम इन तीन तरीकों को सही तरीके से ध्यान दे कर इन तीन तरीकों को अच्छे से समझ लेते हैं तो बहुत जल्द हम किसी भी वेक्टी की मन की बाते बड़ी सरलता और सहजता से जान सकते हैं इसलिए यदि आपको किसी की मन की बात जानना है तो आपको उसके आँखों पर उसके चेहरे पर उसके सरीर के हाव भाव और उसके हाथों को ध्यान पुर्वक देखना और समझना होगा जिससे आप यह समझ पहेंगे कि आखिरकार उसके मन में क्या चल रहा है और वह क्या करना होगा सांत करना होगा और अपने मन को वरतमान मिलाना तभी हाव उस्ति के हाव भाव पर कभी ध्यान ही नहीं पाएंगे और नाहीं आप कभी यह समझ पहेंगे कि आखिर उस्वेक्ति के मन में क्या चल रहा है वह क्या सोच रहा है आपने देखा होगा कि ऐसे कई बड़े संथ महात्म है जो बड़े ही सांती से आपको देखते हैं और आपको देखकर ही बता देते हैं कि आपके मन में क्या चल रहा है आप हमसे क्या जानने आए हैं और इसका सबसे बड़ा प्रमु कारण यही है कि वह आपको पढ़ सकते हैं, आपको समझ सकते हैं, आपकी मन की बाते जान सकते हैं, क्योंकि उनका मन एक आग रह, सांथ है और यही कारण है कि वह आपकी मन की बाते बड़ी सरलता समझ जाते हैं दोस्तो कैसी लगी यह कहानी आपको कमेंट सेक्षन में जरूर बताना और अगर अच्छी लगी हो तो इस चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को जरूर आन कर देना ताकि कोई भी ऐसी ज्यानवर्धक कहानी जब हमारे चैनल पर पोस्ट हो तो आपको तूरण नोटिफिकेशन पहुंच जए तो मिलते हैं किसी अगली कहानी में तब तक के लिए अपना ख्याल रखिएगा जैहिन जैवारा